The trees summary in Hindi कवि कहता है कि वृक्ष घरों की सीढ़ियों से बाहर खुले जंगल में चले जा रहे हैं। यह अप्राप्य है क्योंकि पेड़ अचल हैं और इसलिए हम महसूस करते हैं कि कविता का एक प्रतीकात्मक अर्थ है। हम व्याख्या करते हैं कि पेड़ उन मादाओं को संदर्भित करते हैं, जिन्होंने खुद को चंगा किया है और मानव जाति के साथ दुनिया को भरने के अपने प्राथमिक उद्देश्य को पूरा करने के लिए जंगलों में अपने घरों से बाहर निकलने के लिए तैयार हैं। आगे वह कहती है कि जंगल पिछले कई दिनों से खाली है और इसलिए कोई भी पक्षी नहीं देखा जा सकता है क्योंकि उनके पास बैठने के लिए कोई पेड़ नहीं है। कीटों पर देखा जा सकता है क्योंकि उनके पास कोई आश्रय नहीं है और सूर्य का प्रकाश नहीं बन सकता है कोई भी छाया। मानवता का जंगल कई दिनों से खाली है लेकिन जल्द ही पूर्ण और उज्जवल हो जाएगा। कवि पौधों द्वारा जंगल तक पहुँचने के लिए किए गए संघर्ष की व्याख्या करता है। वह कहती है कि जड़ों ने पूरी रात बरामदे के फर्श से खुद को अलग करने के लिए काम किया। पत्तों ने कांच की खिड़की तक पहुँचने की बहुत कोशिश की ताकि वे बाहर जा सकें। यहाँ तक पेड़ों के छोटे तनों ने भी खुद को आज़ाद करने के लिए बहुत प्रयास किए। बड़ी शाखाएँ भी कमरे की छत से बाहर जाने की बहुत कोशिश कर रही थीं। हम कह सकते हैं कि महिलाएँ एक बदलाव के लिए बेताब हैं और उनके प्रयास की तुलना उस मरीज से की जाती है जिसे अस्पताल से रिहा कर दिया गया है और वह जल्दबाजी में बाहर निकलने की कोशिश करती है। शायद इसलिए कि वे आधे जागरूक हैं और किसी दवा के प्रभाव में हैं, वे अस्थिर हैं लेकिन क्लिनिक छोड़ने की जल्दी में हैं। कवि कहता है कि वह अपने बरामदे में बैठी है, लंबे पत्र लिख रही है। वह अपने पत्रों में अपने घर छोड़ने वाले पेड़ों के बारे में नहीं बताती है। वह कहती है कि रात बहुत साफ है। वह पूरा चाँद देख सकती है जो चमक रहा है। पत्तियों और लाइकन की गंध एक आवाज की तरह होती है जो चिल्लाती है और घर की परिधि से मुक्ति की इच्छा व्यक्त करती है। उसका सिर पेड़ों से बनी धीमी आवाज़ों से भरा है जो बाहर निकलने के लिए बेताब हैं। अगले दिन ये आवाज़ें सुनाई नहीं देंगी। कवि पाठक से ध्यान से सुनने के लिए कहता है क्योंकि परिवर्तन होने वाला है। वह कांच की खिड़की को तोड़ता हुआ सुनता है और पेड़ रात में ठोकर खाते हैं। बाहर हवा चल रही है। यह पेड़ों से मिलता है। चंद्रमा एक दर्पण की तरह है और ऐसा प्रतीत होता है जैसे कि ओक के पेड़ की छाया चंद्रमा को कई टुकड़ों में विभाजित करती है।